भाई कुछ समय पहले एक रिपोर्ट पब्लिश होती है भारत में जहां बताया गया कि देर आर 16 करोड़ पीपल यानी कि 16 करोड़ लोग ऐसे हैं जो शराब यानी कि लिकर का कंजम्पशन करते हैं। ये नंबर अधिक भी हो सकता है, पर एक जो इंटरेस्टिंग फैक्ट है वो ये कि इनमें से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको as a matter of convenience या as a matter of so called swag इनको गाड़ी में बैठकर यानी कि अपनी पर्सनल कार में बैठकर लिकर कंज्यूम करना अच्छा लगता है। आज का जो हमारा सवाल है वो ये कि क्या कार में बैठकर अगर कोई व्यक्ति यहाँ पर लिकर कंज्यूम कर रहा है तो क्या वो एक अपराध है? अगर हाँ तो उसकी क्या सज़ा है? दूसरी बात ये, हम साथ ही में जानेंगे कि क्या एक स्टेट से दूसरी स्टेट में एक व्यक्ति लिकर को कैरी कर सकता है, अगर हाँ तो कितनी। एंड तीसरा जो आज का हमारा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन रहेगा वो ये कि जो ड्राई स्टेट्स होती हैं यानी कि वो स्टेट जहां पर लिकर कंजम्पशन कंप्लीटली प्रोहिबिटेड है यानी कि शराब का सेवन कंप्लीटली प्रतिबंधित है, क्या मैं वहां पर जाकर कंज्यूम कर सकता हूं लिकर? सो ये तीनों प्रश्नों के जवाब आज हम यहां पर देखने वाले हैं। इन तीनों के जवाब ढूंढें उससे पहले हमें ये जान लेना चाहिए कि जो alcohol होती है यानी कि जो लिकर होती है ये एक स्टेट सब्जेक्ट है, यानी कि इसके ऊपर जो भी कानून बनाए जाते हैं वो हर स्टेट के द्वारा अपने अपनी टेरिटरी के लिए बनाए जाते हैं। सो, पहले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि क्या कार में अपनी गाड़ी में बैठकर लिकर पीना अलाउड है, अगर हाँ तो क्यों? तो इससे भी पहले हमें एक और चीज को जानना होगा, वो ये कि भाई पब्लिक स्पेस किसको कहते हैं और क्या पब्लिक स्पेस में ड्रिंकिंग अलाउड है या नहीं। देखिए भाई, पब्लिक स्पेस में ड्रिंकिंग बिल्कुल प्रतिबंधित है, इस चीज को तो हम मानकर चलें, चाहे वो दिल्ली हो या फिर पंजाब हो, हरियाणा हो, क्योंकि मैंने कहा कि हर स्टेट अपना अपना कानून बनाती है। तो जैसे कि हम देख सकते हैं कि सेक्शन 40 है दिल्ली एक्साइज एक्ट का, वो प्रतिबंधित करता है, प्रोहिबिट करता है कि भाई दिल्ली के जो ओपन स्पेसेस हैं उनमें ड्रिंकिंग अलाउड नहीं है। इसी तरह से पंजाब, हरियाणा, हर जगह पर ओपन स्पेस में या ओपन जो पब्लिक स्पेसेस हैं वहां पर ड्रिंकिंग प्रोहिबिटेड है। अब सवाल उठता है कि भाई पब्लिक स्पेस क्या होते हैं, तो उसको भी हम यहाँ पर देख लेते हैं। मैंने बिहार के एक एक्ट से यहाँ पर जो बिहार का प्रोहिबिशन या एक्साइज एक्ट है वहां पर हम पब्लिक स्पेस की अगर बात करें, क्या कहता है जी, any place to which public has access whether as a matter of right or not and includes all the places visited by the public and also includes open spaces or any transport whether public or private. यानी कि हर वो जगह जहां पर पब्लिक को जाना अलाउड हो as a matter of right और नॉट। देखिए सिंपल सी बात, आपके घर के बगल में कोई पार्क है, अब as a matter of right, क्योंकि सरकारी पार्क है, सरकारी संपत्ति, एक साझी संपत्ति है एंड आपकी कन्वीनियंस के लिए बनाया गया पार्क है, तो as a matter of right आप वहां जा सकते हैं।
साथ ही में एक शॉपिंग मॉल भी है। अब शॉपिंग शॉपिंग मॉल भी जो है वो किस लिए बनाया गया है, वो भी आपके लिए एक मार्केट प्लेस बनाया गया है जहां पर आप जा सकते हो, लेकिन वहां पर आपका कंप्लीट राइट नहीं है, क्योंकि एक समय होता है, समय सीमा होती है, लेट्स से 10 बजे रात के, जिसके बाद आपको वहां जाने से मना किया जा सकता है। लेकिन स्टिल वो पब्लिक प्लेस है क्योंकि वो बनाया गया है आपकी कन्वीनियंस के लिए, पब्लिक के लिए ही, पब, पब्लिक पर्पस के लिए ही वो बनाया गया है। सो ये जितनी भी जगहें होती हैं ये सभी पब्लिक प्लेस की कैटेगरी में आ जाती हैं। दूसरी तरफ मेरा घर है, वो सिर्फ मेरे लिए बना है या मेरे परिवार के लिए या मेरे जिन लोगों को मैं अलाउ करता हूँ उनके लिए बना है, उसमें किसी और को आना अलाउड नहीं है, तो वो पब्लिक प्लेस की कैटेगरी में नहीं आता है। अब साथ ही में यहाँ पर यह भी कह दिया गया कि जितने भी ट्रांसपोर्ट के साधन हैं वो भी पब्लिक स्पेस की कैटेगरी में आ जाते हैं। सो सवाल उठा कि क्या कार जो है, मेरी पर्सनल कार है, क्या वो भी पब्लिक स्पेस में आएगी? तो उसका जवाब जो है वो हमें अभी आगे देखने को मिलेगा। सवाल दोबारा देख लेते हैं। कहता है जी but if a person is consuming alcohol peacefully sitting in his private car having closed windows and parked at a road side. अब देखिए ये मेरी गाड़ी जो है रोड साइड पे पार्क्ड है, can he be called at a public place? अगर तो देखो भाई सिंपल सी बात, मेरी गाड़ी मेरे घर के गराज में खड़ी है, ये पब्लिक स्पेस नहीं है क्योंकि वो घर जो है वो मेरा प्राइवेट स्पेस है, वहां पे कोई नहीं आ सकता, किसी का एक्सेस नहीं है। अगर कोई आएगा तो वो कानूनी जुर्म है अपने आप में। लेकिन अगर मेरी गाड़ी रोड साइड पर है, यानी कि सड़क पर निकल चुकी है, रोड साइड पर आ चुकी है, तो क्या वो पब्लिक स्पेस की कैटेगरी में आएगा, वो हम देख लेते हैं। तो इसका जो हमें जवाब मिलता है वो 2019 की एक जजमेंट है, Satwinder Singh Saluja versus state of Bihar, जहां पर यह क्लैरिफाई कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि भाई जब एक गाड़ी रोड पर निकल गई तो वो पब्लिक स्पेस की कैटेगरी में आ जाएगा। क्या कहता है जी? कहता है जी when a private transport is passing through a public road it can not be considered that the public has no access, क्योंकि पब्लिक का वहां पर एक्सेस हो गया। क्योंकि अगर आप रोड पर खड़े भी हो तो हो सकता है आपके बगल से कोई गाड़ी निकल रही है, कोई आपके बगल से वहां पर वॉक करता हुआ निकल रहा है। सो, आप क्या आ गए, पब्लिक स्पेस की या पब्लिक प्लेस की डोमेन में आ गए। सो ये जो है पब्लिक प्लेस हो जाता है। अब यहां पर जो है आपको जो ड्रिंकिंग है वो प्रतिबंधित यानी प्रोहिबिटेड हो जाएगा। सो ये चीज का ध्यान रखें कि जब आप अपनी गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं सड़क पर तो ये पब्लिक प्लेस आ गया एंड यहाँ पर जो alcohol कंजम्पशन है कंप्लीटली प्रोहिबिटेड है। दूसरी बात ये कि इसकी पनिशमेंट क्या होगी, तो ये वेरी करता है स्टेट टू स्टेट। अब हमें देखने को मिलता है हरियाणा की अगर हम बात करें तो अगर कोई आप drink and drive कर रहे हो पब्लिक प्लेस में, अगर आप यहाँ पर ड्रिंकिंग कर रहे हो तो एक्साइज एक्ट के अकॉर्डिंग क्या है, पहले इंस्टेंस में पांच हजार रुपए का जुर्माना है एंड दूसरी बार अगर आप सेम काम करते पाए जाते हो तो दस हजार रुपए का जुर्माना है। दिल्ली एक्साइज एक्ट की बात करें तो पहले ही इंस्टांस में आपको दस हजार रुपए का जुर्माना लग जाता है। अब इसके साथ साथ यहाँ पर और भी कई सारे कानून हैं जिनके अंडर आपको यहाँ पर सजा दी जा सकती है। जैसे कि अगर हम बात करें मोटर व्हीकल्स एक्ट की, तो मोटर व्हीकल एक्ट 2019 के अमेंडमेंट के बाद यहाँ पर सजा का प्रावधान जो करता है वह है छह महीने का, यानी कि अगर आप यहाँ पे drink and drive करते हुए पाए जाते हो अगर आप सड़क पर दारू पीते हुए पाए जाते हो तो छह महीने की सजा आपको यहाँ पर दी जाएगी। ना दूसरा सवाल हमारा था कि क्या मैं एक स्टेट से दूसरी स्टेट में जो लिकर की बॉटल्स हैं वो कैरी कर सकता हूं? तो जवाब है yes, but it is not advised at all. कारण देखते हैं। देखिए भाई, एक स्टेट से दूसरी स्टेट में अगर आप यहां पर लिकर कैरी कर रहे हैं, मान लीजिए ये एक स्टेट है, ये दूसरी स्टेट है, अब दोनों के जो कानून है वो अलग अलग हैं। मान लीजिए यहाँ पर दो बॉटल अलाउड है कैरी करना और हो सकता है कि यहाँ पर एक बॉटल अलाउड है यहाँ पर कैरी करना अपने साथ गाड़ी में। तो क्या हो गया, यहाँ पर दो बॉटल थी, यहां जाते ही आप जो है ऑफेंस कर रहे हो। क्यों? क्योंकि दो बॉटल कैरी। सो इसलिए it is not allowed, I mean it is allowed but it is not suggested to be you know to carry bottles with you from one state to another until and unless आप वहां के दोनों स्टेट्स के रूल्स को ना पढ़ लो। तो दोनों स्टेट्स में जिसमें भी आप ट्रांसपोर्ट करना चाह रहे हो आप वहां पर रूल्स को पढ़ो एंड उसके बाद आप यहां पर कैरी कर सकते हो। तो जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि हर स्टेट के जो रूल्स हैं अलग अलग हैं। तो इसका एक एग्जांपल देख लो, दिल्ली में जो ड्रिंकिंग एज है 25 है, गोवा में 18 है, हरियाणा में 21 है एंड बिहार में कंप्लीटली प्रोहिबिटेड है। अच्छा, एक और सवाल आ, मेरा आपसे जो रहेगा वो ये कि भाई एरोप्लेन में अगर आप ट्रांसपोर्ट करते हो, यानी कि एरोप्लेन में अगर आप सफर करते हो, ट्रैवल करते हो, तो वहां पर कितनी लिकर कैरी कर सकते हो वो मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताओ, ठीक है। दूसरी बात ये कि ड्राई स्टेट्स की हम बात कर रहे थे। देखो भाई, भारत में दो तरह की स्टेट हो सकती हैं लिकर के पर्सपेक्टिव से। पहली वो स्टेट्स जहां पर लिकर लिकर कंजम्पशन अलाउड है, दूसरी वो स्टेट्स जहां पर लिकर कंजम्पशन अलाउड ही नहीं है, यहाँ पे शराब का सेवन अलाउड ही नहीं है, उनको कहा जाता है ड्राई स्टेट्स, यानी कि जो लिकर है वो बिल्कुल प्रोहिबिटेड है। इंडिया में चार ऐसी स्टेट्स हैं जहां लिकर कंप्लीटली प्रोहिबिटेड है, गुजरात, बिहार, मिजोरम एंड नागालैंड। यहाँ पर लिकर पीना या लिकर कंज्यूम करना अलाउड ही नहीं है। बाकी जितनी भी स्टेट्स हैं भारत की उन सभी में लिकर का कंजम्पशन अलाउड है। अब ऐसे में जो जो ड्राई स्टेट्स हैं, चार ड्राई स्टेट्स में से जो कुछ ड्राई स्टेट्स जो हैं वो यहाँ पर आपको परमिट देती हैं ड्राई स्टेट्स में भी क्या करने का, कंजम्पशन करने का। जैसे कि बिहार हो गया वो कंप्लीटली प्रोहिबिट्स करती है, लेकिन गुजरात एंड मिजोरम जो है वो यहाँ पर आपको परमिट देती हैं अगर आप वहां पर टूरिस्ट की तौर पे गए हो उन स्टेट्स में, एज अ विजिटर गए हो उन स्टेट्स में, तो आप यहाँ पर स्पेसिफिक लिंक्स दिए गए हैं, इनकी वेबसाइट्स दी गई हैं जहां पर परमिट के लिए आप जो है अप्लाई कर सकते हैं एंड आपको परमिट दिया जाएगा जहां पर जिसकी वजह से या जिसकी मदद से आप वहां पर लिकर कंज्यूम कर सकते हैं। पर परमिट के साथ भी आपको कुछ ऐसी यहाँ पर कंडीशंस रख दी जाती हैं इन स्टेट्स में, खास करके ये जो है गुजरात की कंडीशंस हैं, जहां पर अगर आप इन स्टेट्स को फॉलो नहीं करेंगे परमिट पाने के बाद तो आप यहाँ पर दोषी पाए जाएंगे। सो बेसिकली ये था हमारा आज छोटा सा वीडियो जो कि लिकर कंजम्पशन से जुड़े हुए कुछ जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको यहाँ पे डील करता हुआ वीडियो। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगली वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे। Till then thank you and have a great day ahead.